हेलो class 12th के होनहार विद्यार्थियों, आप सभी का स्वागत है क्लास 11th और class 12th के हिंदी माध्यम के सबसे बेहतरीन यूट्यूब चैनल vikram singh पर। बच्चों, मैं हूं आपका मैथ्स का टीचर दीपक एंड आप सभी का बहुत जोर शोर से स्वागत करता हूं आज की इस महा स्पेशल क्लास में। बच्चों, आज हम class 12th की मैथ्स के चैप्टर नंबर 5 सांतत्य तथा अवकलनीयता के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं। अब जैसा कि बच्चों हमने पिछली क्लास में फलनों का अवकलन ज्ञात करना सीखा था, जिसमें मैंने आपको पिछली क्लास में संयुक्त फलनों का अवकलन ज्ञात करना सिखाया था। अब आज की इस क्लास में हम कुछ और स्पेशल टाइप के फलनों का अवकलज ज्ञात करना सीखेंगे। और बच्चों, आज मैं आपको जो कराने वाला हूं ना, उससे पिछले 5 सालों में लगातार बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा रहा है, चाहे फिर वो एक अंक का हो या दो अंक का। सो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हम आज की इस क्लास में डिस्कस करने वाले हैं। सभी बच्चे ध्यान से आज की इस क्लास को अटेंड करेंगे। अब जैसा कि आप सब लोग आज के थंबनेल को देखकर आए होंगे, तो बेटा आज हम अस्पष्ट फलनों का अवकलज ज्ञात करना सीखेंगे। आज की इस क्लास में हम प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलनों का अवकलज ज्ञात करना सीखेंगे। देखिए बेटा, आपने 11वीं क्लास में त्रिकोणमितीय फलन पढ़ा था और 11वीं क्लास में ही आपने त्रिकोणमितीय फलनों के अवकलज पढ़ लिए थे। अब 12वीं क्लास में सेकंड चैप्टर आपने प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन पढ़ा, तो अब हम इसके अवकलज भी ज्ञात करना सीखेंगे, ठीक है। एंड इसके अलावा आज की इस क्लास में मैं आपको प्रश्नावली 5.3 के भी प्रश्नों का हल करवाऊंगा, ठीक है। तो सारे बच्चे तैयार हो जाइए आज की क्लास के लिए। एवरीवन कॉपी एंड पेन अपने साथ रखिए बेटा, और एक एक चीज जो मैं आपको नोट कराऊं उसको नोट करते जाइएगा, ठीक है। क्वेश्चंस को लिखते जाइएगा, यहां पर क्वेश्चन को समझिएगा, फिर क्लास समाप्त होने के बाद आप खुद से उन क्वेश्चंस को करिएगा, ओके। चलिए बच्चों, अब शुरू करते हैं अपनी आज की इस क्लास को। मेरा प्रत्येक बच्चे से अनुरोध है कि वो आखिरी तक इस क्लास में बना रहे। बेटा आखिरी में आपको बहुत मजा आएगा, डेफिनेटली ये तय है, ठीक है। चलिए बच्चों, अब स्टार्ट करते हैं अपनी आज की क्लास को। सबसे पहले बेटा हम इस चैप्टर की प्रोग्रेस को एक बार और फिर से जान लेते हैं।
तो बेटा इस चैप्टर में हमें मुख्यतः तीन टॉपिक पढ़ने थे। पहला था सांतत्य, दूसरा अवकलनीयता और तीसरा है अवकलन। बेटा सांतत्य के बारे में मैंने आपको पिछली क्लासेज में बता दिया है और इससे संबंधित प्रश्नावली 5.1 के बारे में भी हम बात कर चुके हैं। देन इसके बाद मैंने आपको अवकलनीयता के बारे में बताया, जहां पर हमने ये जाना कि कोई फलन कब अवकलनीय होता है। वैसे तो इसकी कोई अलग से प्रश्नावली नहीं थी, बट इसके कुछ क्वेश्चन 5.2 में दे रखे थे तो वो भी हमने डिस्कस कर लिए। देन इसके बाद हमने अवकलज ज्ञात करना सीखा। यहां पर पहले तो मैंने आपको 11वीं क्लास का रिवीजन करवाया, देन उसके बाद हमने पिछली क्लास में संयुक्त फलनों का अवकलन ज्ञात करना सीख लिया। अब आज मैं आपको अस्पष्ट फलनों के अवकलज के बारे में बताऊंगा, साथ में हम प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलनों के अवकलज के बारे में भी बात करेंगे और भी काफी प्रकार के फलनों के अवकलज के बारे में बेटा हम इस चैप्टर में आगे बात करेंगे। और इससे संबंधित बेटा हमारी प्रश्नावली है 5.2 से लेकर के 5.7, ये सारी प्रश्नावली बेटा इसी टॉपिक पर आधारित है। ओके, चलिए चलिए बच्चों अब शुरू करते हैं अपनी आज की क्लास को। आज की क्लास को स्टार्ट करने से पहले बेटा मैं आप सबको एक बार फिर से याद दिला देना चाहता हूं कि बच्चों डाउटनट लेकर आया है आप सभी क्लास ट्वेल्थ के क्रांतिवीरों के लिए इस क्रांति का एक न्यू बैच जिसका नाम है क्रांति बैच। बेटा इस बैच में आपकी क्लास ट्वेल्थ बोर्ड की लाइव क्लासेस चलेंगी और वो भी इतने बेहतरीन टीचर्स के द्वारा। यहां पर आपको मैथ्स पढ़ाएंगे दीपक सर यानी कि मैं, बायोलॉजी आपको पढ़ाएंगे Yogesh sir and Vijeta ma'am, chemistry आपको पढ़ाएंगे Vikram sir and Poonam ma'am, physics आपको पढ़ाएंगे Gopal sir and Vipin sir and English आपको पढ़ाएंगे भूमिका मैम। ये टीचर बच्चों आपको इस बैच के अंदर पढ़ाने वाले हैं। ये आपको कंप्लीट सिलेबस करवाएंगे टाइम पर। इसके अलावा डेली इनकी लाइव क्लासेस चला करेंगी, रिवीजन मैराथन होंगे आपके एग्जाम के टाइम पर, चैप्टर टेस्ट आपके होंगे, सुपर 50 की आपको पीडीएफ मिलेगी और भी काफ़ी सारा स्टडी मटेरियल आप लोगों को दिया जाएगा। तो सारे बच्चे जल्दी से जल्दी इस बैच को ज्वाइन कर लीजिए। बेटा यदि आपको इस बैच के बारे में कोई भी जानकारी प्राप्त करनी है तो नीचे और ऊपर टोल फ्री नंबर दिया जा रहा है zero one two four seven one five eight two five zero, आप इसके ऊपर कॉल कर सकते हो। अदरवाइज डिस्क्रिप्शन में एक Google form दिया जा रहा है, इस Google form को आप सब जरूर भरिए, ठीक है।
चलिए बच्चों, अब शुरू करते हैं बेटा अपनी आज की इस वेरी स्पेशल क्लास को। कोई भी बच्चा क्लास को छोड़ के नहीं जाएगा, आखिरी तक बना रहेगा, बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। ओके, चलिए सो आज हम सबसे पहले बच्चों बात करेंगे अस्पष्ट फलनों के अवकलज के बारे में, अर्थात डेरिवेटिव्स ऑफ इम्प्लिसिट फंक्शंस। अब बेटा अस्पष्ट फलन क्या होता है, सबसे पहले तो आप ये समझिए। सो बच्चों, आपने पिछली क्लासेज में कुछ फलन देखे थे, जैसे कि y बराबर में एक्स स्क्वायर या y बराबर में sin x plus cos x। अब ये जो बेटा फलन है, इनमें हम आराम से y को x के पदों में लिख सकते हैं, है ना भाई। क्लियरली हम लोग बेटा यहाँ पे लिख सकते हैं y बराबर f ऑफ x। तो इस प्रकार के फलनों को बच्चों बोलते हैं स्पष्ट फलन, क्योंकि यहां पर हम स्पष्ट रूप में y को x के पदों में व्यक्त कर सकते हैं। अब यदि हम y को x के पदों में स्पष्ट रूप से व्यक्त ना कर सकें तो उसको बेटा हम अस्पष्ट फलन कहते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने यहां पे लिखा y बराबर में sin x plus cos y। अब आप खुद यहां पर सोचिए, क्या हम यहां पर y को x के फलन के रूप में लिख सकते हैं? नहीं लिख सकते बेटा। यहां पर देखिए y माइनस कॉस वाई बराबर sin x तो बन जाएगा, परंतु मुझे तो केवल y का मान चाहिए, y बराबर f ऑफ x मुझे चाहिए, और वो बेटा यहां पर कर पाना संभव नहीं है। सो ऐसे फलनों को हम अस्पष्ट फलन कहते हैं। ठीक है, ऐसे फलनों को बेटा हम अस्पष्ट फलन कहते हैं। और एग्जाम्पल देखिए, जैसे मान लो मैंने लिख रखा y बराबर में x plus x square y square. अब यहां पर भी बेटा हम y को x के पदों में व्यक्त नहीं कर सकते स्पष्ट रूप से, तो ये भी एक अस्पष्ट फलन है। क्लियर? अच्छा, अब हम जानते हैं कि कैसे हम अस्पष्ट फलनों का अवकलन करते हैं। ठीक है, सो इसको समझाने के लिए बेटा यहां पर मैं एग्जाम्पल लेता हूं। यहां पर बेटा मैं एक उदाहरण लेता हूं। ओके, उदाहरण है, यहां पे लिख रहा हूं मैं उदाहरण।
मान लीजिए बेटा हमारे पास y प्लस एक्स बराबर में दो है। अच्छा, पहले आप लोग बेटा ये सोचिए कि ये स्पष्ट है या अस्पष्ट। अब यहां पर आप लोग कहोगे सर यहां पर तो हम y को x के पदों में लिख सकते हैं, तो ये एक स्पष्ट फलन है भाई, इसको मैं लिख सकता हूं y बराबर में दो माइनस एक्स। जी हाँ बेटा, ये स्पष्ट फलन है। बट मैं यहां पर चाहता हूं आप लोगों से एक मदद, और वो ये कि आप यहां पर भूल जाओ कि ये स्पष्ट है या अस्पष्ट। ठीक है, आप भूल जाइए बेटा थोड़ी देर के लिए कि अस्पष्ट है या स्पष्ट है। आप बस एक काम करिए, यहां पर दोनों पक्षों में x के सापेक्ष अवकलन कर दीजिए। ठीक है, सो ये बनेगा d by d x y plus x बराबर d by d x दो। अब पहले y का अवकलन करेंगे तो ये हो जाएगा d y by d x plus फिर x का करेंगे तो क्या d by d x x, अचर का अवकलन जीरो हो जाएगा, x का x के सापेक्ष अवकलन एक होगा तो यहां से ये बनेगा d y by d x plus एक बराबर जीरो। सो यहां से d y by d x बराबर हो गया माइनस एक के। क्लियर? आप बेटा ऐसे करते तो भी आपका मान यही आता। ओके, अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में हमने जिस विधि का प्रयोग किया ना, उसी विधि का प्रयोग करेंगे बेटा हम अस्पष्ट फलनों के अवकलज को ज्ञात करने में। जैसे यहां पर बेटा मैंने आपको एक एग्जाम्पल लिखाया था y बराबर sine x plus cos y, ये एक अस्पष्ट फलन था। अब मुझे यहां पर dy by d x ज्ञात करना है, तो कैसे ज्ञात करेंगे, ध्यान से देखिए बेटा। तो यहां पर लिखा हुआ y बराबर में sine x plus cos y, ये बेटा यहां पर लिखा हुआ है, अस्पष्ट फलन है। अब मुझे यहां पर dy by d x निकालना है, देखो कैसे निकालेंगे। तो यहां पर ये होगा dy by d x. आप ऐसा करिए, यहां पर आप भूल जाइए कि ये स्पष्ट है, स्पष्ट आप दोनों तरफ x के सापेक्ष अवकलन कर दीजिए। तो ये d by d x y बराबर d by d x sine x plus cos y, ये बेटा यहां पर बन जाएगा। ठीक है, अब यहां पर देखिए ये बनेगा d y by d x बराबर, अवकलन करिए तो हो गया d by d x sine x plus d by d x cos y, ये बेटा यहां पर हो जाएगा। अब यहां पर देखिए बच्चों, साइन एक्स का एक्स के सापेक्ष अवकलन क्या होगा, कॉस एक्स, प्लस कॉस का x के सापेक्ष अवकलन माइनस साइन हो जाएगा। अच्छा बच्चों, ये है एक संयुक्त फलन, तो यहाँ पर हम श्रृंखला नियम लगाएँगे। देखो बेटा, मैंने आपसे पिछली क्लास में बोला था कि जो संयुक्त फलन है ना, अब ये आपके साथ में जुड़ गया है, अब ये आपका पीछा नहीं छोड़ेगा। आप आगे जितने भी टॉपिक पढ़ोगे उतने ही टॉपिक में इस कंसेप्ट का प्रयोग होगा। और देख लो, अभी तो अस्पष्ट फलन पढ़ रहे हैं, आगे जितने भी फलन पढ़ोगे सब में संयुक्त फलनों के अवकलज के कंसेप्ट का प्रयोग होगा। और आगे चलकर आप जितने कंसेप्ट पढ़ोगे, जितने टॉपिक पढ़ोगे, उसमें अस्पष्ट फलनों के अवकलज के कंसेप्ट का भी प्रयोग होगा। सो, इसलिए मैं आप लोगों से कहता हूं कि एक एक लेक्चर को ध्यान से पढ़िए। देखिए मैथ्स में बच्चे कहते हैं कि सर हमें मैथ्स से डर लगता है, मैथ्स के क्वेश्चन हमसे बनते नहीं है। सो, उसका रीजन बेटा एक ये भी होता है कि उन्होंने पहले की क्लासेज को अच्छे से अटेंड नहीं किया होता है, समझा ही नहीं होता है। अब वो चाहते हैं कि वे प्रश्नावली 5.2, 5.3 को तो मिस कर दें और 5.6 प्रश्नावली करें डायरेक्ट और उनसे हो जाए। तो क्या ऐसा संभव है? आप खुद से सोचो। मान लो हमने मकान बना रहे हैं और नीचे का हम लोग जो नींव भरते हैं वो ना भरें और केवल दीवार खड़ी कर दें, तो क्या दीवार खड़ी हो सकती है? भाई नींव के बगैर कैसे दीवार खड़ी हो जाएगी? ठीक है, सेम ऐसे ही बेटा मैथ्स का भी यही डॉल है। जब तक नींव नहीं बनाओगे ना तब तक बेटा दीवार खड़ी नहीं होगी। ओके, चलिए अब यहां पर देखिए पहले कॉस का अवकलन कर दिया माइनस साइन वाई, अब बारी है वाई की, तो क्या d y by d x. ठीक है, अब d y by d x के पदों को एक तरफ कर दो, इसको इधर ले आओ, तो ये बन गया d y by d x minus का इधर plus sine y d y by d x बराबर हो जाएगा कॉस एक्स के। D y by d x बेटा यहाँ पर कॉमन आ जाएगा, तो ये बराबर बन गया कॉस एक्स बटे वन प्लस में साइन वाई। ये बेटा हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक है, ऐसे बेटा हम अस्पष्ट फलनों का अवकलज ज्ञात करेंगे। क्लियर बच्चों? ऐसे हम इस प्रकार के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। बाकी आगे मैं आपको और भी काफी सारे एग्जाम्पल कराऊंगा, तो इससे आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। ठीक है, चलिए हम अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है उदाहरण नंबर 22 कि यदि x माइनस वाई बराबर पाई है तो dy by D x ज्ञात कीजिए। अब भूल जाइए कि स्पष्ट है या अस्पष्ट, आप तो बस जैसे ही आपने कोई इक्वेशन देखी तुरंत उसका अवकलन करने बैठ जाओ। तो अवकलन करोगे d by d x of x minus y बराबर हो जाएगा d by d x pi. यहां पर देखिए ये बनेगा d by d x x minus d by d x y बराबर पाई एक अचर है, इसका अवकलन करोगे तो ये जीरो हो जाएगा। X का x के सापेक्ष अवकलन एक होगा, so one minus d y by d x बराबर जीरो होगा। यहां से d y by d x बेटा एक के बराबर हो जाएगा। क्लियर? ऐसे बेटा आपको इस प्रश्न को सॉल्व करना है। क्लियर? चलिए आगे अगले उदाहरण पर चलते हैं। अगला उदाहरण बेटा उदाहरण तेईस, यहां पर दिया गया y प्लस साइन वाई बराबर कॉस एक्स। हमें यहां पर d y by d x ज्ञात करना है। अब देखो कैसे ज्ञात करेंगे, क्या है ये स्पष्ट या अस्पष्ट? मैं तो कहता हूं इसको मारो आप गोली। अब डायरेक्ट जो भी आपको इक्वेशन दी गई है, जो भी समीकरण दिया गया उसका अवकलन कर डालो, कर डालो खेल बेटा इसका। तो यहां पर अवकलन करेंगे x के सापेक्ष, ये बनेगा d by d x y plus sine y बराबर d by d x cos x. अब यहां पर बेटा हम x के सापेक्ष इसका अवकलन करेंगे, तो यहां पर हम फलनों के अवकलज के बीजगणित का प्रयोग करेंगे। ये बनेगा d y by d x plus d by d x sine y बराबर कॉस एक्स का अवकलन माइनस साइन एक्स हो जाएगा। ठीक है, अच्छा अब देखो साइन का अवकलन क्या होता है, कॉस, परंतु ये बेटा एक संयुक्त फलन है, सो यहां पर हम श्रृंखला नियम का प्रयोग करेंगे। तो देखो कॉस वाई, वाई का बेटा हो जाएगा d y by d x बराबर ये हो गया माइनस का साइन एक्स। ठीक है, अच्छा अब इसके बाद देखिए इन दोनों ही पदों से d y by d x common आ रहा है, तो चलो भाई इसको कॉमन निकाल लो। यहां ब्रैकेट में हो जाएगा वन प्लस में कॉस वाई बराबर में one plus cos y common आ गया, यहां पर है माइनस का साइन एक्स। सो यहां पर बच्चों हमारे पास d y by d x बराबर आ गया माइनस साइन एक्स बटे वन प्लस कॉस वाई। ठीक है, सो इस तरीके से बेटा आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना था। क्लियर? ऐसे बेटा हम अस्पष्ट फलनों का अवकलन करते हैं।
ओके, मुझे उम्मीद है कि आप सबको बेटा ये एग्जाम्पल एकदम क्रिस्टल की तरह क्लियर हो गया होगा, है ना। चलिए अब इसके बाद बच्चों हम बात करते हैं आज के सेकंड टॉपिक के बारे में। क्या था भाई आज का हमारा सेकंड टॉपिक? आज का हमारा सेकंड टॉपिक है बेटा प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलनों के अवकलज। चलिए अब हम प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलनों के अवकलज ज्ञात करना सीखते हैं। सबसे पहले तो यार आप लोग मुझे ये बताओ कि कितने हमारे प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन हैं, बताइए जल्दी से बेटा, चैट सेक्शन में लिख के बताइए कि कितने प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन आप लोगों ने दूसरे चैप्टर में पढ़े हैं। हाँ भाई सभी ने पढ़े हैं ना, कोई ऐसा बच्चा तो नहीं है जिसने पढ़े ही ना हो। हो सकता है काफी बच्चे यहां पर ऐसे हों, ठीक है। अब बेटा मैं ऐसा तो नहीं है कि इस टॉपिक को पढ़ाने के लिए आपको पहले प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन वाला चैप्टर पढ़ाऊं अलग से, देने कराऊं। मैं एज्यूम करके चल रहा हूं कि आप लोगों ने वो पढ़ रखा है, ठीक है। चलिए अब देखो आप लोगों ने छह प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन पढ़े। पहला है साइन इनवर्स एक्स, दूसरा कॉस इनवर्स एक्स, तीसरा टेन इनवर्स एक्स, चौथा कॉट इनवर्स एक्स, पांचवा सेक इनवर्स एक्स एंड छठा कॉसेक इनवर्स एक्स। ये बेटा हमारे छह प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन है, ठीक है। अब मुझे इनका ही अवकलन करना है, ओके। चलिए सो सबसे पहले हम बात करते हैं साइन इनवर्स एक्स के बारे में। y बराबर में है साइन इनवर्स एक्स, मुझे यहां पर ज्ञात करना है dy by D x. अब देखिए कैसे निकालेंगे। यहां पर बेटा सबसे पहले मैं दोनों पक्षों में साइन लूंगा, तो ये बनेगा साइन y बराबर sine of sine inverse x and sine of sine inverse x x हो जाएगा। तो यहां से साइन y बराबर हो जाएगा x के, ठीक है। अब क्या समीकरण लिखा हुआ है इसको भूलो, यहां पर आप डायरेक्ट x के सापेक्ष अवकलन करने लग जाओ। सो x के सापेक्ष अवकलन करोगे, ये बनेगा d by d x sine y बराबर d by d x x, ठीक है। अब इस साइन का अवकलन करेंगे, साइन का क्या होता है कॉस, तो हो जाएगा कॉस वाई और y का हो जाएगा d y by d x बराबर x का x के सापेक्ष अवकलन एक होगा, क्लियर? अब आगे आ जाओ, आगे बेटा देखिए dy by D x क्या बनेगा, तो यहाँ से dy by D x बराबर हो जाएगा एक बटे कॉस वाई के। अब वैसे तो मुझे यहाँ पर dy by D x ही ज्ञात करना था, परंतु देखो y तो मैंने माना है तो इसका मान तो मुझे रखना पड़ेगा। अब कॉस वाई क्या होगा भाई, साइन वाई बराबर x है तो कॉस वाई क्या होगा, कॉस वाई बराबर हो जाएगा वर्गमूल one minus sine square y के, एंड साइन वाई बेटा एक्स के बराबर है तो कॉस वाई बराबर होगा वर्गमूल वन माइनस में एक्स स्क्वायर के। ठीक है, ये यहाँ पर बन जाएगा। ये मान आप यहाँ पे रख दीजिए तो ये बन गया d y by d x बराबर एक बटे वर्गमूल वन माइनस एक्स स्क्वायर। ये बेटा d y by d x हो जाएगा। क्लियर? तो ये बच्चों साइन इनवर्स एक्स का अवकलज आ गया। ठीक है भाई, तो यहां पर हम लिख सकते हैं d by d x sine inverse x बराबर होगा एक बटे वर्गमूल वन माइनस एक्स स्क्वायर। ये बेटा यहां पर बन जाएगा। साइन इनवर्स एक्स का अवकलज हो जाएगा एक बटे वर्गमूल वन माइनस में एक्स स्क्वायर। ओके, अब इसी प्रकार बच्चों यदि हम कॉस इनवर्स एक्स के अवकलज के बारे में बात करें तो कॉस इनवर्स एक्स का अवकलज होगा माइनस एक बटे वर्गमूल वन माइनस एक्स स्क्वायर। ये हो जाएगा कॉस इनवर्स एक्स का अवकलज। साइन इनवर्स एक्स का अवकलज है एक बटे वर्गमूल वन माइनस एक्स स्क्वायर और कॉस इनवर्स एक्स का अवकलज है माइनस एक बटे वर्गमूल वन माइनस में एक्स स्क्वायर। ठीक है, चलिए अब इसके बाद हम शेष बच रहे प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलनों के अवकलज भी ज्ञात करते हैं। देखो यार, मैंने आपको कॉस इनवर्स एक्स का अवकलज नहीं निकलवाया है, आप खुद से बेटा इसको निकाल लीजिएगा। सेम चीज है, साइन इनवर्स की जगह पर आपको कॉस इनवर्स रखना है। ठीक है, तो यहाँ पर कॉस वाई बराबर एक्स बन जाएगा। अवकलन यहाँ पे करोगे तो minus sine y d y by d x बराबर एक बनेगा, डी वाई बाई डी एक्स बराबर माइनस एक बटे साइन वाई बच जाएगा। साइन वाई को आप वर्गमूल one minus cos square y लिखोगे, कॉस स्क्वायर वाई को आप बेटा एक्स लिख दोगे, कॉस वाई को आप एक्स लिख दोगे तो यहाँ पर ये माइनस एक बटे वर्गमूल वन माइनस एक्स स्क्वायर ही बन जाएगा। क्लियर? ओके, तो कर लीजिएगा आप लोग। अब हम बात करते हैं टेन इनवर्स एक्स के बारे में। सो देखिए y बराबर है टेन इनवर्स एक्स के। अब मुझे यहाँ पर d y by d x ज्ञात करना है। पहले दोनों तरफ टेन ले लो तो ये बन गया टेन वाई बराबर में एक्स। अब अवकलन करोगे तो d by d x tan y बराबर d by d x x हो जाएगा। टेन वाई का अवकलन क्या होगा, टेन का सेक स्क्वायर वाई, वाई का हो जाएगा d y by d x. श्रृंखला नियम हमने यहाँ पे लगाया, एक्स का एक्स के सापेक्ष अवकलन एक होगा, तो यहाँ से d y by d x बराबर हो जाएगा एक बटे सेक स्क्वायर वाई के, और इसको बच्चों हम लिख सकते हैं एक बटे one plus tan square y, और टेन वाई क्या है बेटा एक्स, तो ये हो जाएगा एक बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर। सो यहां से बच्चों हमारे पास बन जाएगा d by d x tan inverse x, ये बराबर हो जाएगा एक बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर के, इसके बेटा ये बराबर हो जाएगा टेन इनवर्स एक्स का अवकलन। ये आ गया तीसरा फॉर्मूला। इसी प्रकार बेटा यदि आप कॉट इनवर्स एक्स का अवकलज ज्ञात करने को जाओगे तो ये होगा माइनस एक बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर, ये हो जाएगा कॉट इनवर्स एक्स का अवकलन। इसी तरीके से यदि आप सेक इनवर्स एक्स का अवकलन ज्ञात करने को जाओगे तो हो जाएगा एक बटे एक्स वर्गमूल एक्स स्क्वायर माइनस में एक, ये हो जाएगा सेक इनवर्स एक्स का अवकलन। सेम ऐसे ही कॉसेक इनवर्स एक्स का अवकलज ज्ञात करने को जाएंगे हम तो ये हो जाएगा माइनस एक बटे एक्स वर्गमूल एक्स स्क्वायर माइनस में एक। सो ये बेटा छह की छह प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलनों के अवकलज हैं। ठीक है, आपको याद रखना है कि साइन इनवर्स एक्स का अवकलज होता है एक बटे वर्गमूल वन माइनस एक्स स्क्वायर, वही कॉस इनवर्स एक्स का अवकलज होता है माइनस एक बटे वर्गमूल one minus x square, tan inverse x का अवकलज होता है एक बटे one plus x square, cot inverse x का होता है माइनस एक बटे one plus x square, sec inverse x का होता है एक बटे एक्स वर्गमूल x square minus one, and cosec inverse x का होता है माइनस एक बटे एक्स वर्गमूल एक्स स्क्वायर माइनस वन।
क्लियर बेटा? ये आपको याद रखने हैं, ठीक है। चलिए, सो ये थे बच्चों प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलनों के अवकलज। अब यहां पर आप में से कुछ बच्चों के दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा, सर इस टॉपिक से किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे? क्या हम पे यहां से ये पूछा जाएगा कि टेन इनवर्स एक्स का अवकलज क्या होगा? ना, ऐसे क्वेश्चन बेटा नहीं आएंगे। सो कैसे क्वेश्चन आएंगे, इसके लिए बेटा आपको थोड़ा वेट करना होगा प्रश्नावली 5.3 का, ठीक है, क्योंकि 5.3 में ऐसे क्वेश्चन दे रखे जो कि आपसे एग्जाम में पूछे जाएंगे। चलिए अब हम 5.3 प्रश्नावली को ही स्टार्ट करते हैं। सो सबसे पहले तो हम अस्पष्ट फलनों के क्वेश्चन करेंगे, देन उसके बाद हम प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलनों के क्वेश्चन करेंगे। सो अस्पष्ट फलन का पहला क्वेश्चन है 5.3 का। यहाँ पर हमें dy by D x ज्ञात करना है। दिया गया दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर में साइन एक्स। देखो कैसे इस प्रश्न को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर दिया गया बेटा दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर में साइन एक्स। आप एक्स के सापेक्ष अवकलन कर दो तो d by D x दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर d by d x sine x हो जाएगा। फलनों के अवकलज के बीजगणित का प्रयोग करेंगे तो दो गुणा d by d x x plus तीन गुणा d y by d x बराबर साइन एक्स का अवकलज कॉस एक्स हो जाएगा। एक्स का एक्स के सापेक्ष अवकलन करेंगे एक आएगा तो ये हो जाएगा दो प्लस तीन गुणा d y by d x बराबर कॉस एक्स। तो यहां पर ये हो गया तीन गुणा d y by d x बराबर कॉस एक्स माइनस दो। तीन का भाग लगा दीजिए तो d y by d x बराबर हो जाएगा कॉस एक्स माइनस दो बटे तीन। ये बेटा इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा। ऐसे बेटा आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करना था। चलिए अगले प्रश्न में चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, यहां पर दिया गया दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर साइन वाई। हमें यहाँ पर d y by d x निकालना है। देखिए कैसे निकालेंगे, तो फिर वही एक्स के सापेक्ष अवकलन करिए, डी बाई डी एक्स दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर d by d x sine y हो जाएगा। यहां पर हम फलनों के अवकलज के बीजगणित का प्रयोग करेंगे तो दो गुणा d by d x x plus तीन गुणा d by d x y बराबर साइन का अवकलन कॉस हो जाएगा, वाई का हो जाएगा d y by d x. ठीक है, आगे सॉल्व करेंगे। यहां पर देखिए बेटा x का x के सापेक्ष अवकलन एक होगा तो क्या दो प्लस तीन ये हो जाएगा d y by d x बराबर में Cos y d y by d x हो जाएगा, ठीक है। अब d y by d x के पदों को एक तरफ, बाकी के पदों को दूसरी तरफ करेंगे तो ये हो जाएगा cos y d y by d x minus तीन d y by d x बराबर में दो। ये बेटा यहाँ पर बन जाएगा। अब यहाँ पर देखिए d y by d x common आ जाएगा तो ये बन गया कॉस वाई माइनस तीन बराबर में दो। तो यहाँ से d y by d x बराबर बन गया दो बटे कॉस वाई माइनस तीन। ये बेटा इस क्वेश्चन का आंसर हो गया, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अब अगला क्वेश्चन है बेटा, यहाँ पर दिया गया a x plus b y square बराबर में कॉस वाई। सेम ऐसे ही क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ये हो जाएगा d by d x a x plus b y square बराबर d by d x cos y. इसका अवकलन देखो क्या हो जाएगा, a d by d x x plus b d by d x y square बराबर कॉस का माइनस साइन वाई, वाई का हो जाएगा d y by d x. श्रृंखला नियम लगाया, एक्स का एक्स के सापेक्ष अवकलन करेंगे एक होगा तो हो गया ए प्लस वाई स्क्वायर, पहले घात का करेंगे तो टू वाई हो जाएगा तो हो गया टू बी वाई और फिर वाई का हो जाएगा d y by d x बराबर ये हो गया minus sine y d y by d x. अब यहाँ पर ए को उधर ले जाएंगे, इसको उधर ले आएंगे तो हो गया दो b y d y by d x plus sine y d y by d x बराबर माइनस का a. D y by d x यहाँ पर बेटा कॉमन आ जाएगा तो क्या दो b y plus sine y बराबर माइनस का ए। सो यहां से बेटा d y by d x बराबर हो जाएगा माइनस ए बटे दो b y plus sine y. ये बच्चों राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर? ऐसे आपको ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करना था। अगले प्रश्न में चलते हैं, चौथे प्रश्न पर। यहां पर दिया गया हमें x y plus y square बराबर में टेन एक्स प्लस वाई। यहां पर भी d y by d x निकालना है तो सेम प्रोसीजर रहेगा, d by d x x y plus y square बराबर d by d x tan x plus y. ठीक है, करें भाई अवकलन। यहाँ पर हम फलनों के अवकलज की बीजगणित का प्रयोग करेंगे तो d by d x x y plus d by d x y square बराबर ये हो गया d by d x tan x plus d by d x y हो जाएगा। सॉल्व करें आगे, गुणन नियम बेटा यहाँ पे लगाएंगे तो दूसरा एज इट इज पहले का अवकलन प्लस पहला एज इट इज दूसरे का अवकलन हो जाएगा, ठीक है, प्लस यहां पर बेटा हम श्रृंखला नियम लगाएंगे, पहले घात का करेंगे तो टू वाई, फिर बेटा वाई का करेंगे तो ये हो जाएगा d y by d x, ठीक है। इसके बाद बराबर टेन एक्स का अवकलन करेंगे, टेन एक्स का हो जाएगा सेक स्क्वायर एक्स, ठीक है, वाई का हो जाएगा d y by d x, ये यहां पर बन जाएगा। अब x का x के सापेक्ष अवकलन एक होगा तो क्या y plus x d y by d x plus दो y d y by d x बराबर sec square x plus d y by d x हो जाएगा। अब d y by d x के पदों को एक तरफ, बाकी के पदों को दूसरी तरफ करते हैं, तो इसको उधर लिया, इसको उधर भेज दो, तो ये हो गया x d y by d x plus दो y d y by d x minus d y by d x बराबर sec square x minus y हो जाएगा। यहां से d y by d x common ले लेंगे तो हो गया एक्स प्लस दो वाई माइनस एक बराबर sec square x minus y हो जाएगा। तो यहां से बेटा d y by d x बराबर हो जाएगा sec square x minus y बटे एक्स प्लस दो वाई माइनस एक। ये बेटा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। ऐसे बेटा आपको इस प्रश्न को सॉल्व करना था, ठीक है। ये था क्वेश्चन नंबर चार। सेम ऐसे बेटा आपको आगे के क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। अब प्रश्न क्रमांक पांच दे रखा है, x square plus x y plus y square बराबर सौ। यहाँ पर भी हमें d y by d x निकालना है, तो सेम ऐसे ही हम इसको भी सॉल्व करेंगे। भाई ये हो जाएगा d by d x x square plus x y plus y square बराबर डी बाई डी एक्स सौ, ठीक है। इसका अवकलन करोगे एक्स स्क्वायर का दो एक्स प्लस ये हो गया d by d x X y plus y square का करोगे तो ये हो गया दो y d y by d x और सौ का अवकलन बेटा ज़ीरो हो जाएगा। ठीक है, अच्छा अब यहाँ पर बेटा हम गुणन नियम लगाएँगे तो हो गया दो x plus y as it is, x का अवकलन plus x as it is, y का अवकलन हो जाएगा प्लस दो y d y by d x बराबर हो जाएगा ज़ीरो के। ठीक है, x का x के सापेक्ष अवकलन एक होगा तो यहाँ पर हमारे पास बनेगा दो x plus y plus x d y by d x plus दो y d y by d x बराबर में ज़ीरो, ये हो जाएगा। अब भाई इन दोनों पदों को एक तरफ रखते हैं, इस पद को दूसरी तरफ भेज देते हैं, तो गया x d y by d x plus दो y d y by d x बराबर माइनस का दो एक्स प्लस वाई हो जाएगा। यहाँ से d y by d x हम कॉमन निकाल लेंगे तो ये बन गया एक्स प्लस में दो वाई बराबर माइनस ऑफ दो एक्स प्लस वाई। सो यहाँ से d y by d x बराबर हो जाएगा माइनस दो एक्स प्लस वाई बटे एक्स प्लस में दो वाई। ये बेटा राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। ठीक है, ऐसे बेटा आपको इस प्रश्न को सॉल्व करना था। क्लियर बच्चों, ऐसे आपको ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करना था। अब चलते हैं बेटा हम अगले प्रश्न पर। अगला क्वेश्चन बेटा ये है, यहां पर आपको d y by d x ज्ञात करना है। ठीक है, ये हमारे पास में अगेन एक समीकरण दे रखा है, इसकी सहायता से हमें d y by d x निकालना है। अब यार जैसे हमने पिछले पांच क्वेश्चन सॉल्व किए ना, सेम ऐसे ही आपको ये वाला क्वेश्चन भी सॉल्व करना है। तो मैं समझता हूं कि आप खुद से बेटा समर्थ हो अब इस प्रकार के क्वेश्चंस को सॉल्व करने में, तो आप खुद से कर लीजिएगा। सिंपल सी समीकरण बनेगी, वहां से आपको डी वाई बाई डी एक्स के पदों को एक तरफ, बाकी के पदों को दूसरी तरफ कर देना है, ताकि आप डी वाई बाई डी एक्स का मान ज्ञात कर सको। ठीक है, चलिए सेम ऐसे बेटा आपको प्रश्न क्रमांक सात को सॉल्व करना है। तो ये वाला क्वेश्चन मैं आपको एज ए होमवर्क दे रहा हूं, इसको भी आप खुद से कर लीजिएगा। और प्रश्न क्रमांक आठ को भी बेटा आप खुद से कर लीजिएगा। पांच क्वेश्चन मैंने आपको करवा दिए हैं, तीन क्वेश्चन आप खुद से कर लेना। ठीक है, चलिए अब चलते हैं बेटा हम प्रश्न क्रमांक नौ पर। देखिए बच्चों, अभी हमने 5.3 प्रश्नावली के आठ क्वेश्चन देखे जो कि अस्पष्ट फलनों के अवकलज के क्वेश्चन थे। अब हम बात करते हैं प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलनों के अवकलज पर आधारित क्वेश्चन के बारे में। आप लोग पूछ रहे थे ना कि सर क्या एग्जाम में प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलनों से Tan inverse x, cot inverse x का अवकलज पूछा जाएगा क्या? तो ऐसा नहीं है बेटा। इससे किस टाइप के क्वेश्चन आएंगे उनकी झलक मैं आपको दिखाता हूं। सो ये है 5.3 प्रश्नावली का प्रश्न क्रमांक 9। यहाँ पे लिखा हुआ है y बराबर साइन इनवर्स ऑफ दो एक्स बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर। अब मुझे d y by d x ज्ञात करना है। तो वैसे तो ये प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन है, अब मुझे इसका अवकलज ज्ञात करना है, ठीक है। सो देखो कैसे हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ध्यान से बच्चों आप सब समझिएगा। अब यहां पर बेटा मैं मानूंगा, माना x बराबर है tan थीटा के। अब देखो दो एक्स बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर क्या बनेगा, तो ये हमारे पास हो जाएगा टू टेन थीटा बटे one plus tan square theta. और ये किसका फॉर्मूला होता है, साइन टू थीटा का। अब यहाँ दोनों पक्षों में हम साइन इनवर्स ले लेंगे, तो क्या साइन इनवर्स दो एक्स बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर बराबर हो गया sine inverse of sine two theta. तो यहां से बेटा ये टू थीटा के बराबर हो जाएगा। और ये बच्चों क्या है, यही तो है y। तो इसका मतलब हम यहाँ पे लिख सकते हैं y बराबर में टू थीटा। अब थीटा है क्या, सो थीटा है बेटा यहाँ पर tan inverse x. So basically हमारे पास लिखा हुआ y बराबर टू टेन इनवर्स एक्स, ठीक है। अब मुझे ज्ञात करना है dy by D x, तो यहां पर dy by D x बराबर हो जाएगा दो गुणा d by d x tan inverse x. अब टेन इनवर्स एक्स का अवकलज तो आपको बता ही रखा है मैंने, जो कि एक बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर होता है। तो ये बेटा इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा। ऐसे बच्चों आपको ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करना था, ठीक है। ऐसे हमें प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलनों के क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। अब ऐसे क्वेश्चन बेटा आगे और दे रखे हैं, जैसे दसवां प्रश्न देखो, यहाँ पर लिखा हुआ y बराबर tan inverse of three x minus x cube बटे one minus three x square, जहां x का मान माइनस एक बटे वर्गमूल तीन से एक बटे वर्गमूल तीन के बीच में है। यहाँ पर भी हमें dy by D x ज्ञात करना है। अब बच्चों यदि आप अपने दिमाग पर जोर लगाओ तो आप पाओगे कि ये थ्री टेन इनवर्स एक्स का फॉर्मूला है। तो यहां पर हो जाएगा y बराबर थ्री टेन इनवर्स एक्स और इसका अवकलन करोगे तो dy by D x बराबर हो जाएगा तीन बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर। ये बेटा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आ जाओ। अगला प्रश्न है y बराबर cos inverse of one minus x square बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर, जहां पर x जीरो से एक के बीच है। यहां पर भी हमें dy by D x ज्ञात करना है। अब यहां पर भी बच्चों मैं मान लेता हूं, माना X बराबर है टेन थीटा के। So one minus x square बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर क्या होगा, ये हो जाएगा one minus tan square theta बटे one plus tan square theta. अब यार यदि आप सबको याद हो तो ग्यारहवीं क्लास में आपने त्रिकोणमिति के अंतर्गत ये वाला फॉर्मूला पढ़ा है। किसका होता है ये फॉर्मूला, याद करो, one minus tan square theta बटे one plus tan square theta, ये होता है कॉस टू थीटा का फॉर्मूला। ठीक है, ये बेटा कॉस टू थीटा का फॉर्मूला होता है। ओके, अब दोनों तरफ हम ले लेंगे कॉस इनवर्स, तो cos inverse of one minus x square बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर, ये बराबर हो जाएगा cos inverse of cos two theta के, तो ये बेटा टू थीटा बन जाएगा। अब ये क्या है, y, तो इसका मतलब यहाँ पर हो गया y बराबर में दो थीटा। अब थीटा क्या है यहाँ पर, तो थीटा बराबर है टेन इनवर्स एक्स के, तो ये हो गया y बराबर टू टेन इनवर्स एक्स, ये बेटा y बन गया। तो यहाँ पर dy by D x क्या हो जाएगा, dy by D x बराबर दो बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर, ये बेटा राइट आंसर हो जाएगा। सिंपल है यार, ऐसे बेटा आपको क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। और आगे क्वेश्चन देखो, आगे हमें दे रखा y बराबर sine inverse of one minus x square बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर, यहाँ पर मुझे dy by D x ज्ञात करना है। अब देखो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो यहाँ पर देखिए बेटा हम मान लेते हैं, माना x बराबर है टेन थीटा के, so one minus x square बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर क्या होगा, ये हो जाएगा वन माइनस में टेन स्क्वायर थीटा बटे one plus tan square theta, और ये फॉर्मूला होता है कॉस टू थीटा का। क्या हो गया, ये कॉस टू थीटा के बराबर हो गया। यार पिछले क्वेश्चन में देख लो ना, सेम ही तो चीज है, वही चीज है बेटा, अलग से नहीं है। ठीक है, चलिए ये हमारे पास हो जाएगा। अब बेटा कॉस थीटा को मैं क्या लिख सकता हूँ, साइन नाइन्टी माइनस थीटा लिख सकता हूँ, तो इसको बेटा मैंने ऐसे लिख दिया, इसको बेटा मैंने ऐसे लिख दिया। ओके, या फिर आप यहाँ पर एक काम और भी कर सकते थे, आप यहाँ पर x बराबर कॉट थीटा भी मान सकते थे यदि आप मानना चाहो तो। ठीक है, आप ऐसा भी बेटा कर सकते थे। ओके, अच्छा अब यहां पर देखिए, अब हम दोनों तरफ बेटा साइन इनवर्स लेंगे तो क्या बनेगा, तो ये बनेगा sine inverse of वन माइनस एक्स स्क्वायर बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर बराबर sine inverse of sine of pi by two minus two theta, ये बनेगा। तो यहाँ से ये हो गया pi by two minus two theta, और ये क्या है बेटा, ये यहाँ पर y है। अब यहाँ पर थीटा क्या आया, थीटा बराबर है टेन इनवर्स एक्स के, तो यहाँ से y बराबर हो जाएगा pi by two minus two tan inverse x. अवकलन करेंगे तो d y by d x बराबर में पाई बाई टू अचर है, इसका अवकलन जीरो, ये हो गया माइनस दो बटे वन प्लस में एक्स स्क्वायर। ये बेटा राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न का। ठीक है, ऐसे बेटा आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना था। सेम ऐसे ही आगे के क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएंगे। आगे दिया गया y बराबर cos inverse of two x बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर, यहाँ पर x का मान माइनस एक से एक के बीच है। अब यहाँ पर आप मान लीजिए, माना x बराबर में टेन थीटा है, सो टू एक्स बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर ये बन जाएगा टू टेन थीटा बटे one plus tan square theta. So ये हो जाएगा साइन टू थीटा, और इसको मैं लिख सकता हूँ cos of pi by two minus two theta. अब दोनों तरफ कॉस इनवर्स ले लेंगे, सो कॉस इनवर्स ऑफ दो एक्स बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर ये बराबर हो जाएगा pi by two minus two theta के, और ये क्या है y बराबर में pi by two minus two theta क्या है यहाँ पर टेन इनवर्स एक्स। तो सेम चीज चली आ रही है। यहां से देखिए d y by d x बराबर हो जाएगा पाई बाई टू का अवकलन जीरो, ये हो गया माइनस दो बटे वन प्लस में एक्स स्क्वायर। ये हो गया भाई इसका आंसर। ठीक है, ऐसे आपको बेटा क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। देखिए यहां पर बेटा आपको डायरेक्ट प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन नहीं दिया गया है, परंतु आप उनको डायरेक्ट प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलनों में परिवर्तित करके अवकलन करोगे। ठीक है, सो यहां पर देखो एक क्वेश्चन में डबल काम आपसे करवाए जा रहे हैं। आपसे चैप्टर नंबर टू का भी यूज करवाया जा रहा है और चैप्टर नंबर फाइव का भी यूज करवाया जा रहा है इस टॉपिक का। क्लियर? चलिए आगे भी बेटा इसी तरीके के क्वेश्चन है। प्रश्न क्रमांक चौदह है, यहाँ पर दे रखा y बराबर साइन इनवर्स ऑफ दो एक्स वर्गमूल वन माइनस एक्स स्क्वायर, यहाँ पर भी आपको d y by d x निकालना है। अब ये बेटा फॉर्मूला है टू साइन इनवर्स एक्स का, तो क्या y बराबर टू साइन इनवर्स एक्स, यहाँ पर d y by d x बराबर हो जाएगा दो बटे वर्गमूल वन माइनस एक्स स्क्वायर, ये बेटा आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन बेटा ये, ये आखिरी क्वेश्चन है प्रश्नावली 5.3 का।
यहाँ पर दिया गया y बराबर सेक इनवर्स ऑफ एक बटे दो एक्स स्क्वायर माइनस एक। हमें यहाँ पर dy by D x ज्ञात करना है। देखो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो यहाँ पर बेटा मैं मानूँगा माना x बराबर में cos theta, so two x square minus one क्या बनेगा, two cos square theta minus one. So ये बेटा हमारे पास हो जाएगा कॉस टू थीटा। अब दोनों तरफ बेटा हम सेक इन, पहले इसको उल्टा करते हैं, तो एक बटे दो एक्स स्क्वायर माइनस वन देखिए क्या होगा, ये हो गया एक बटे कॉस टू थीटा और एक बटे कॉस होता है सेक, तो हो गया सेक टू थीटा। अब दोनों तरफ सेक इनवर्स ले लेंगे, तो ये हो जाएगा सेक इनवर्स ऑफ एक बटे दो एक्स स्क्वायर माइनस एक बराबर sec inverse of sec two theta, तो ये बेटा टू थीटा के बराबर हो जाएगा। अब ये क्या है y, तो y बराबर टू थीटा हो गया, सो y बराबर हो जाएगा टू थीटा क्या है बेटा यहाँ पर, थीटा है कॉस इनवर्स एक्स, तो क्या टू कॉस इनवर्स एक्स। यहाँ पर बेटा d y by d x बराबर हो जाएगा माइनस दो बटे वर्गमूल वन माइनस एक्स स्क्वायर। ये बेटा इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऐसे बेटा आपको इस प्रकार के क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। देखा बच्चों, आज की इस क्लास में मैंने आपको अस्पष्ट फलनों के अवकलज ज्ञात करना भी सिखा दिया और हमने प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलनों के अवकलज भी ज्ञात करना सीख लिया। एक ही क्लास में हमने दो दो इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस कर लिए। ठीक है, चलिए चलिए बच्चों, अब आज की इस क्लास को बेटा हम यहीं पे स्टॉप करते हैं। आज के लिए बस इतना ही। अगली क्लास में बच्चों हम कुछ और प्रकार के फलनों के अवकलज ज्ञात करना सीखेंगे। अब आज की क्लास को समाप्त करने से पहले एक बार बच्चों मैं आप लोगों को फिर से याद दिला देता हूं कि बेटा डाउटनट लेकर आया है आप सभी क्लास ट्वेल्थ के होनहार विद्यार्थियों के लिए एक बहुत ही बेहतरीन बैच, जिसमें आपको लाइव क्लासेज मिलेंगी और इस बैच का नाम है क्रांति बैच। और लाइव क्लासेज भी किन टीचर्स की मिलेगी, इतने बेहतरीन टीचर्स की। हर एक टीचर के बारे में बेटा आप अच्छे से जानते हो। ये आपको कंप्लीट सिलेबस करवाएँगे, डेली आपकी लाइव क्लासेज चलेंगी, एग्जाम के टाइम पर रिवीजन मैराथन क्लासेज होंगी, चैप्टर टेस्ट आपके होंगे, सुपर फिफ्टी की आपको पीडीएफ मिलेगी और भी काफी सारा आपको स्टडी मटेरियल यहाँ पर दिया जाएगा। ठीक है, तो जल्दी से सारे बच्चे जुड़ जाइए इस क्रांति बैच के साथ। डिस्क्रिप्शन में बेटा Google form दिया जा रहा है, इस Google form को आपको जरूर भरना है। ओके, चलिए अब बेटा मैं आप सबसे यहाँ पर विदा लेता हूँ। आप सभी बच्चों का बहुत बहुत आभार अपना कीमती समय मुझे देने के लिए, और आगे भी बेटा इसी तरीके से अपना कीमती समय मुझे देते रहिएगा। चलिए बच्चों, अब इस क्लास को वहीं पे समाप्त करते हैं। जल्दी बेटा हमारी मुलाकात होगी नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए बच्चों bye bye, take care everyone बच्चों, बाय बेटा, बाय बाय, बाय बेटा।